डूनियर ऑप्रामरी की स्रीज में 50 परष्टनों का जो खंडका है वो वी सबी में अनिमार हैं जोड़ेज़ आपके लिए लाइब है इस स्रीज में हम हन 50 परष्टन में GS, GK, Current, Origining के Top 50 परष्टनों की व्याखात में खाल पड़ेंगे क्योंकि race के घोड़ी race में अच्छा रखते हैं मेरा उद्देश आपका selection है इसलिए इस class के अंदर तक बने रहेगा यह निसुल class आपके देशित में राशित में है कोपी कलम लेकर बैठिएगा कि आपकी परिच्छा में इससे बाहर पश्णाने वाले नहीं है अगर आपके यह लगता है कि आपको exit लेना है इस class का अंदर तक बने रहेगा और यह मुल्यांकन गरिएगा आपके 50 में कितने सही हुएं मनि 50 में आपने कितने अंक अरजित किये अगर आप परिच्छा हाल में होते आपके कितने सही होते हैं आपके लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धिय में एक होगी खुद का मुल्यांकन होगा चलिए पहला पशन है कौन सा जीवाडू जनित है कौन सा रोग इसमें जीवाडू जनित है आप सरी के लिए महत्त पूर्ण है तो भाया भीना देरी किये सवाल का जवाब जरूर दीजेगा विकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं जल्द यली कॉमेंट करिएगा मेरे पैरे से इच्छक साथियों इस देश के निर्मा आता हूं जल्द यली इसे हम तपेदि कहते हैं इसे हम त्पी-बी कहते है यह दोल्द ज्रूर्ण होता है यह जिवाणव रोकी के थूख टथा बल्दो में मौजुद होता है जो हवा के माध्यम से दूसरे वक्ति को संघ्रमित कर देते जैसे खिलाडी पाउं, एथलीट फूट नामक रोग, एक बिसेस फबूदिस होता है खिलाडी पाउं जो होता है, एक बिसेस प्रकार की फबूदिस होता है जिसे हम ट्राइको फाइटोन कहते हैं दाथ कवक के काम, दाथ जो होता है, ये कवक के करण होता है इसे करणर का वक्य करणर अब आपको जवाब देना है इसका 202 का जी हां 202 आपके सामने है कहरा है भात्मी जन्मी प्रतीक 200 सिस्वों में से प्रत एक अतिसार से मर जाता है जिसका करणर क्या है जब आप जरूर दीजेगा ये क्लास सड़े नो बजे आपके जीवन की एक महत्पूर क्लास होती है क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं जलेली कॉमेंट करिएगा सबी साती हो दिखिए भातने प्रतीक 200 सिसुमें से एक अधिसार से मर जाता है इसका कारण है रोटा वायरस कौनसा वायरस रोटा वायरस बिश्वनों जीवनों में परजीवियों के संक्रमन के फलसोर अधिसार रोग होता है वैसकों में अधिसार का प्रमुक कारण नोरो वायरस है जब कि बच्चों में रोटा वायरस इसका प्रमुक कारण है ठीक है बच्चों में कितका है रोटा वायरस तीम अगर बढ़ों की बात किया ने अगर आगे चलते हैं कि अगले मैसने की तरफ बीड़ो को अपने शवी साती वित्रों तक जरूर पहुचा दीजेगा देशित में राषित में कि यह श्रीज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है मानो कलाई में नाड़ी अस्पंदन करती है यह सिर्ट में इतिहास भगोल श्रम्विधान उसके साथ सामानिविज्ञान कंप्यूटर यूपी स्पेसा सबी का समाधेशन है तो जब आप जरूर दीजेगा यह होगा उसी दर पर जिस पर हिर्दय गति करता है और धमनियों में होने माले हल्चल को नाड़ी कहते हैं नाड़ी उसी दर पास पंदन करती है जिस पर हिर्दय या दिल धड़कता है ठीक चलिए और आगे चलते हैं अगले प्रश्ण की तरफ कोई समस्या हो तो पूछ सकते हैं कोई दिक्कार कोई समस्या नहीं है ना प्रशारी बिश्व की संगलपना आधारी थे प्रशारी जो बिश्व की संगलपना आधारी थे जवाब जरूर दिजे कैसे हैं डाप्टर प्रभाव इस्टार्क प्रभाव या जीमान प्रभाव रमन प्रभाव क्या होगा जवाब क्या है आपका बताई जलेली कॉमेंट करके हाँ आपकी बार एक सिट हमार देखिए अगर आप प्रशारी विश्व की संगलपना देखें तो यह है डापलर प्रभाव क्या होगा डापलर प्रभाव प्रशारी विश्व अकलपन डापलर पर आधारित है इसको एडविन हबल ने डापलर प्रभाव के दोरा यह घ्यात किया कि विश्व का विस्तार प्रशार हो रहा है जब किसी ध्वनी का सुरोत या सुरोता के बीच आप एचित गती होती है तो सुरोता को ध् graph करता को दोनी कि आविर्टी उसकी वास्तविक आविर्टी सेसे अलग सुनाइते है इससे ही हम क्या कियता है डापलर प्रभाव के देगा कल पक्कम के फास्ट रिव्रियोडर इक्टर में कांसा सीटलक पर्योग में लाया जाता है कौन सा सीतलर प्रियोग में लाया जाता है जवाब जरूर दीजिएगा बताई चल दीजिए देखे यहां पर ध्यान दीजिएगा द्रवित सोडियम क्यों होगा द्रवित सोडियम इंद्रा गांधी परमादु अनुसा धान केंद्र के स्थापना 1971 में कहां पे गुआ था कलपक्कम केंद्र का फास्ट वीडा रेक्डर में अनुसांध़ान युँ विकास करना इसमें इधन के रूप में प्लूटोनियम ताथा सीतलन के रूप में द्रविच सोडियम का प्रयोग किया जाता है सीतलन के लिए द्रविच सोडियम जहां दीजेगा और इधन के रूप में किसका प्रयोग करते हैं प्रूटोनियम का एकदम इंपोर्टेंट है ठीक यह सामने विग्ञान की प्रिशना पर सलबस्ट में यह हमें सायाद रखेगा अगला है इसमें क्या करना है मिलान करना है सभी को मिलान करना है इसमें क्या रहा है कौन सही नहीं है कोबाल्ट 16 सरीर के अंतरंग के अर्बूत का उप्चार 1813 थारेड अर्बूत का उप्चार सही है फास्वरोस 32 सुटरक्ता का उत्पार लेकिन गोल 198 जो है यह यह रेटीना तो इसको उप्योग नहीं है यह किसका यह सोने का रेडियक्टू आइसोटोब है इसका प्रियोग क कैंसर के प्चार में होता है कैंसर इसका प्रियोग की जाता मैं इस प्रउच्ण का उत्तर 够 ईडी जो गलत है वह ही आपका रहरे मलें जब्वक्ता होगा जलते हैं कि अजिसमय के पीछे तर सब्सक्रें के लिए कों सा दरृपना फिय्द्त होता समतल तो होता नहीं क्यों डाड़ी बनाने के लिए उसका प्रयोग करते हैं अउतल अउतल में जी हां हम आपके प्रश्ण का सभी जवाब क्लास के अंते में देंगे बस अभी आप पूरे मनियों के साथ पढ़ेने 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 पर फोकस करिए इस प्रश्ण का जवाब आप लगोंने सही दिया है उतल लेंस ज्यांदीजेगा उतल दरपड में प्रतिक दसा में प्रतिविम दरपड की पीछे उसके धुरू और फोकस के बीच वहत उसे छोटा सीधा आभासी बनता है इसका प्रयोग गाड़ी पीछे के दरश्ण को देखेने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है इसलिए इस विकल्ब का उत्तर भी होगा यह वे प्रश्ण है जो परिच्छा में हुबहु आएंगे इसलिए जो लोग इस पीडियो को देखेंगे यकीन मानिए पर इच्छा हाल से बाहर निकलेंगे तो एक बार जरू कहेंगे इसलिए बिद्रगे सिज़े बैस्ट जीएस के मामरे में जो मैं सुहें पढ़ाता हूँ निम्निकि कौन सा एक सही नहीं है तीन सही है और एक सही नहीं है आपको यहीं बताना है यह कौन सा सही नहीं है बताए बताए जली यली कॉमेंट करके एड वीडियो को सेर कर दीजे सभी साथी चाय फेश्बूक पर यूट्व पर जहां भी देख रहे हैं सेर जरू करिए सेर जरू करिएगा प्रस नमबर आठ मिट इसलना एक प्रकासिक भ्राम है जो प्रकास के पुड़ा अंतर कर सोपन होता है अगला सर्च लाइट में अउत्तल दर प्रेक्त होता है गर्वी में सामानता सफेदे हलके रेंगे कपड़े गाढ़े रेंगे कपड़े तुलना में विशुष नहीं माने जाते हैं यह गलत एक छोटे चितर वाला उत्तल दर पर डाक्टर दौरा रोगियों को कान ना क्या गले की जाज के लिए प्रोगे यह गलत है इसका मतलब सारे प्रस्ण का उत्तर क्या होगा क्लियर कोई समस्या, कोई प्रस्ण हो दो पूछ सकते हैं तक लिए बहुत अच्छी नहीं लेकिन आप ये क्लास के लिए हम लाइब आ गया है तो इसलिए तब यह सही हो सकती है अलकिन आपके करियर जाने के बाद साथ जिन्दिगी अलकम अगला मौका दिया न दे कहा नहीं जा सकता हम बढ़ते हैं अगले पश्ण की तरफ अगला पश्ण आपके तामने किस युग में की बिमारियों का कारण विशाड़ों है किस यु फिर अगर हम तपोधिक जिसे हम तपोधिक रोग जिसे हम तीवी कहते हैं यह माइक्रो वैक्टिरियम को जैसे कीबल कुलोसी नामक जिवालों कर रहा होता है पर स्टमबर 10 की तरफ पढ़ते हैं कौन सी एक वाल प्रदूसत कैसे और जिवास इधन के जोलन सोरुप उत्प सोजा है और वह हर हाल में यह परिच्छा क्वालिफाई करें उनके हरे गोले सही पर लगें और पूरे महनत इमानदारी जिपने इस प्रश्ण का उत्तर होगा सल्फवर्ड अक्साइड कोईला पेट्रोलियम जैसे जिवास मेंदन को जलने से सल्फवर्ड अक्साइड गैस समस्य होती है ठीक हम आगे चलते हैं अगले प्रश्ण की तरफ यह साड़े 9 बजे क्लास कभी मत छोड़िएगा सुबह साड़े 6 बजे करें की क्लास होती है डेली टाप 20 सिरीज लेकिन इसके साथ अगली बार से टाप 20 में विविद भी आपको मिलने जा रहा है जी हम अस् कैल्सियम दंत निर्माड के लिए है मताई यह आप लोग जवाब नहीं देते हैं गलत यह सभी को देना चाहिए मत सेयर करें मत लाइक करें लेकिन यह मानी परिच्छा हाल में क्योंकि पता हैं जो प्रश्ण हमारे गलत हो जाते हैं और फिर सही होने के बाद जीवन में वो याद रखेगा कैल्सियम और फास्पोरस अस्ती हड़ी और दात के निर्माड में कैल्सियम और फास्पोरस को सकता होती है इन दोनों सरीर के लिए नैनिक मात्रा में एक दसमलों दो ग्राम होती है ठीक है अगला वह इस्तूप अस्तल जो बुद्ध के जीवन के किसी घटन संबंदित नहीं है मोस्ट इंपॉर्टन प्रस्ट है कि जलेरी कॉमेंट करके बदाएगा सभी साथी यह जवाब हाँ मैं आपके जवाब देख रहूंग आप लोग जवाब देर हैं सभी जवाब देशे यह मानिये परिच्छाल में बैठें आप जब तक तोड़ेंगे न सार्नात है कुशी नगर है बोद्गया साची नहीं है कैशी नहीं है क्योंकि साची पुद्ध के जवाब देख से नहीं है यह असोग ने बनवाय था सम्राण असोग ने बनवाया था यहाँ असोग के अस्तम लेख मिले क्या है असोग के अस्तम लेख मिले यहाँ पे अस्तम लेख यहाँ से मिले सारनात में अपना पहला उद्देश दिया था most important बहुत गया में उन्हें ग्यान की प्राप्ति हुई थी कुछी नगर में उनकी मिर्ट्य होई थी किलियर हो रहा है कॉंसेप्ट बने एक प्रश्ण से चार चार प्रश्ण आपके ये उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश बोध गया बिहार सांची यम्टी सोची कितनी प्रश्ण मैंने आपके हां से त्यार करा दिया किलियर हो रहा है न ये ऐसे परिच्छा में आएगा होगा हो प्रश्ण जो लगाता और प्रश्ण पढ़ रहे हैं उनको कुछ प्रश्ण होगा हो मिल लाएंगे अगला निमनिकित में से इस डिकसार ने एक अधिलेक से सूचना मिलती है कि साकिमूनि बुद्ध क्या जन लूम्बनी में हुआ था जबाब जरूदी ज़िएगा लूम्बनी कहां है नेपाल में का है नेपाल एकप्रस्ण पर ये भी त्याण कि भब बताई देखें असोग एकदम सही आप लोगों ने जवाब दिया है ये मौर समरार थे रुमन दे अब लेग कौन से ये प्रशन पूछ सकता है सेर गदा रुमन दे रुमन दे अब लेग ठीक है इसमें सागमनी बुद्धे का जान फोन करा नद गाले लेगा आपन तो बुद्धे जान रुमन दे अगला है चौद्धे निकित में से किसने चार असों में यग किये थे सभी लोग फटाबर कमन करें पुसमित सुंग, प्रवर सेन, समद्र गुप, कुमार गुप क्या होगा प्रवर सेन प्रवर सेन क्या अगला 15 कौन सा रत मंदिर सबसे छोटा है जब आप जरूर दीजिएगा चाहिसे फेस्बुक पे देख रहें चाहिए यूटूब पे देख रहें जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं बताइए अब बताई यह जो गुरूप बचाओ उसमें सेर पर जब अब है अगया अगया में बताई जली से एकदम यूनिक यूनिक पर चुन चुन कराया है द्रोपती रद द्रोपती रद अगया महावलीपूरम कहा पर लेखना चाहिए लेखेंगे माहा अब बली पूरब हो इसको महामलों पूरह में क्याते है पंलो के सासक नर्सीं कि इसके है युक्रों ऊसय में महापंड़ों नहींर्सिंग वर्मनलक फॉस्ट नहीं कि निए कि साहली में रत एकास्म मंदिर का निर्माण कराया था इसे में ध्रोपती रत सबसे छोटा है कौनसा एकास्मक मंदिर कि ऐसे हम कि आप लोग को उस क्लास में जरूर पढ़ा देंगे अगला है असम एवं कूच बिहार में बैस्णों धर्म का प्रवर्तन किस ने किया या आपके सिर्वस में जिली जवाब दीजेगा असमे कुज बिहार में बैसोन धर्म प्रवर्तन किसने किया सभी लोग को जवाब जरूआ ना चाहिए शंकर दे उने बारे सदर दी असमे कुज बिहार के महान बैसोन धर्म संदत है नोंने असमे पचले तांत्रिक साग किमत का विरोध कर बैसोन धर्म की सुरुवात की घरी अथवा ग्रीकर लगाने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था इतना करिए यकीन माने जिसको सेयर करेंगे आपको द्वाय जरूर देगा घरी अत्वा ग्रीकर लगाने वाला पहला अलाव दिल्ली था जी हाँ आपको इस स्रीज में मिल जाएगा जब मैं आपको प्रहाना सुरू करूंगा ठीक तो आपको सारी कॉंसर्ट में क्लिर कर दूँगा अलाव दिल्ली खिल जी वस जैसे घोलों को दागने के प्रथा दाग ववस्ता नगदी वेदन बजारनी अंत्रन ये अलाव दिल्ली की प्रमुक था अगर हम मुहम्मद बिन तुगलक राजधानी परिवर्तन करने वाला सासक पहली बार मुद्रा का प्रशन करने वाला फिर उसा तुगलक ज्यादा तालाब खुदवाने वाला और पहली बार भारत में जैसे आपने देखा होगा जो बिरुजगार हो तो उनके करेले बल्बन सिजदा पाबोस प्रथा नौरोज का तेहवार चहलगामी यह बहुत सारे सिक था जो बल्बन की राजधतों का सिधान बहुत ही प्रशित है यह अपनी आप उस्वर का पधिती मानता था एकिन सबी क्लास को मैं बता दूंगा मैं एके करके पढ़ा दूंगा लेकि लोगों ने भी तक नहीं जवाइन किया है वह दुर्गेश सरसाच करके इलनी भी दुर्गेश चाहे फेश्बुक पर देख रहे हैं चाहे यूटूब पर ठीक चलिए अगला यहां पर आपको मिलान करना है यहां पर पहले तो बताएए बाबर ने क्या बढ़ाया था जवाब जरूर दीजेगा देखिए बाबर ने जामा मजीद संभल में रोहेल खन इस्तित संभल में जामाजीद का निमार बाबर ने करवाया था हुमायों ने दिल्ली इस्तित दीन पना यह कहां पर दिल्ली के पास दीन पना नगर का स्थापना किया था पंद्रसो तैदिशने कब बताइए ठीक है समझ माया हुमायू दीनपना समझ माया रहा न अगबर के अस्थापत तिकला अदभुद विकास हुआ ठीक है अगबर के अदभुद जो उनकी विकास हुआ उसमें जहांगिरी महल के साथ साथ दिवाने आम दिवाने खास लिख लिजेगा सेलेक्शन दिलाने वाले प्रश्ण है पंच महल ठीक जोधा बाई इन सभी करा है जब कि जहांगिर आगरा से पांच किलोमेटर दोर सिकंद्रा नमगस्थान पर अगबर का मगबर अगबर काल में इसकी निव रख दी गए थी कहां पर सिकंद्रा में यह सिकंद्रा कहा था यह आगरा के पास था कहा था आगरा के पास मतलब इस प्रश्ण का क्या आप लोगों को कॉंसर्ट समझ मैं है हमने एक प्रश्ण से आपके कितने प्रश्ण बना दिया कि ठीक है मैं आगे पर अगले प्रश्ण की तरफ अगल आपके सामने प्रश्ण है कौन सा हैद्राबाद के सुदंद राज के साथ स्थापक है जल्दी ने कौन ने बताईएगा जल्दी से सभी लोग कोमेंट करेंगे जबाब दीचेएगा चाहिए से फेश्बूप के देख रहे हैं चाहिए यूटूप पर देख रहे हैं हैद्राबाद सुदंद राज का साथ स्थापक कौन था उन्नेइस एक सिल्बस के अधार पर है चिन किलिच खां बताईए यहां पर मैंने आपको बता है न हैद्राबाद सुदंद राज के स्थापना चीन किलिचीन खां निजामूल मुल्क आज सब जान की थी अधिक है बड़ा नमबाल नाम है लाट कार्ण माली की कपर कहां इस्ती थे इंपोर्टेंट है लाट कार्ण में इसकापर कहां इस्ती थे बताई जल्दी से कॉमेंट करके सबी शाथी चाहे से जहां भी देख रहे हैं कि यार्ट इस प्रष्टे का उत्तार होगा गाजीपूर गाजीपूर कहां यूपी में है मैं जुदपूर जनपत की सिरादेन से हूँ ये बगल की जिला है थि कहां का जिला बगल जिला है अब हम यहाँ इसकी बारे में थोड़ी बात आपको इश्ट्रा बतादा चाहेंगे अस्थाई बंदोबस्त के लिए इतिहास में प्रशिद्ध है उसने अपनी अस्थाई बंदोबस्त बिहार बंगाल, बिहार, उरिशा में करवाया महसूर के तितियुद्ध में उसने महसूर के साथ सक्टिपो सुल्तान को फराजित किया इसकी कब्र घाजीपूर में मुश्ट इंपॉर्ट है अस्थाई बंदोबस्त, जी हाँ लिख लीजिएगा लाड कारने वाली परिच्छा प्रस्णाएगा यह मत कहिएगा दुर्गे सर नहीं पढ़ाया था ठीक है फिर हम नहीं सुनेंगे कि दुर्गे सर आपने नहीं पढ़ाया था पढ़े लीजिए, खुब अभू प्रस्णाएगे आप के किस कीन सोड उपनवद कराएगे जब परिच्छा पेपद अगर बाहर निकलेंगे एक अनुभू सबसे बड़ी चीज है यूट्यूब पर बहुत सर से चक पढ़ाते हैं क्या आपको पता है कभी वो टेट सीटेड है कोई परिच्छा पास हैं कभी जड़ा पूछिएगा तो आपको यह अस्पष्ट होगा कि वास्तों में क्लास किसकी पढ़नी चाहिए अगला साहर संदी किसकी एकाल में क्रियानवीन किया गया प्रशनमबर 21 ये था लाट वेलेजली लाट वेलेजली भात का गवर्णर जनरल ये कमपनी को भारत के सबसे बड़ी सकती की रूप में स्थाबिक करना चाहता था इसने भात के राज्यों को कमपनी की अधिर लाने के लिए साहर संदी प्रणाली उप्योग किया वेलेजली के से पहले साहर संदी का प्रियोग डुपले ने किया था इससे पहले इसने क्या था डुपले ने ये गवर्नर था कहा का फ्रांस सीसी था इसने इसके पहले इसने फ्रियोग किया था ठीक है चली आगे चलते अगे पिश्टी की तरफ इपन बबॉता भाद किसके सासनकाल में आया आप लोगों ने भी तक लाइक नहीं किया वीडियो को शेयर नहीं किया या थोड़ा साथ देना सिखिए यकीन मानिए इस वर आपके साथ खड़ा रहेगा अच्छे चीजों को लोगों तो पहुचाईए गर आप संतुष्ठ है कि वास्तों क्लास बहतर चलना है इबन बबु अपस्तान मोहमद बिन दुगलग ने इसे काजी बताया और इसने रहला नाव पुस्ताग कि रहला अगरती इंपॉर्टेंटेंट पूस्ता रहला पुस्ताग किस ने लिखा इबन बभूता ने लिखा था और इसे काजी बनाया गया था यह मुरक्तों का निवासी था इसे जेल भी हो जाती कैसे होती है आपके शामने है जब आप जरूर दीजेगा बंग्नाल का भी वाजन करने वाले गवर्न जनल कौन है कौन था बदाईए बदाईए देखें बंग्नाल को भी भाजन करने वाला गवर्न जनल कौन था यकीन मान ये परिच्छा के बाहर जब निकलेंगे तही लेनी भी दुर्गेश की याद जरूर आएगी आपको कि कास आपको साड़ी क्लासेज पड़ी होती अगर प्रस्ट नमबर त लाड करजन बंगाल विभाजन कब 1905 मोशन पॉर्टर ये पूस्ता 1905 किसके लिए प्रसिद्ध बंगाल विभाजन के लिए है प्रसास्तिक असोविदा का तर्क दिया था बंगाल बिहार उडिशा जो आज भागना देश करिश्च्छ वात करजन का बंगाल विभाजन ले हुआ कौन था जबाब जरूर दीजेगा यह सब परिच्छा वाले प्रस्ट अगर आप तैयारी कर रहे होंगे तो आपको जरूर पता होगा ऐसे प्रस्टी पर इच्छा में और आते हैं यह प्रस्ट पेपर उतना आसान नहीं होगा यहां पर क्या होगा प्रस्ट था किसके समय लाड़न हुजी दाक्तार रिलवे बंग बंग उनई सो पाच सही है भारती राष्टी कांगरेस के स्थापना के समय भारत का वाइसराय कों था मोस्ट इंपॉर्टेंट है जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं क्योंकि स्थापना 1885 में भारत का वाइसराय कों था कर हर हर मैदान फतर अब की बार एक्सिट हमार प्रस्ट नबर 25 लाड़ डफ्रीन लाड़ डफ्रीन था अठारा सो चौरासी से अठासी तक लाड़ डफ्रीन राश्टी कंग्रेस था अपना इसी समय हुई थी आंगल वर्मा किस तरह युद्ध भी लड़ा गया था जिसमें वर्मियों को पराजे हुई थी चलि 26 कह रहा है भार्ति राश्टी कंग्रेस की अधिवेश्चनों में किसने कंग्रेस का लच पूर स्वराज घुशित किया पूर स्वराज किसने घुशित किया प्रेस्ट नमबर 26 लहोर नेश्व अंतिश्में इसमें भात कि राश्टी कंग्रेस ने जो लहोर मद्वेश्ट सा 1999 में किया इसमें पूर स्वराज का लच रखा गया और फिर काग्रेस एक निवत एक कार्श्मित ने 39 जनवरी में प्रेस्ट किया पर तेक और इसलिए 26 जनवरी को पूर स्वधिन्ता दिवस के रूप में मनाया जाने की बात खाएगी इसके कारण आदनी भात के तिहास में 26 जनवरी प्रथम स्वधिन्ता दिवस के रूप में मनाया गया यही से पूर स्वधिन्ता दिवस के रूप में मनाये जाने की बात खाएगी इस चौरी-चौरा घटना के समय महत्मा गांदी कहां थे बताई जल्दी से कॉमेंट करके चौरी-चौरा कहां हुआ था गोरखपूर में एक प्रस्ट गोरखपूर कहां पर है यूपी में है कब हुआ था पांच फरवरी किस साल 1922 देखे प्रस्ट में प्रस्ट मन रहे है बार्दोली में थे महत्मा गांदी कहां पर थे बार्दो जी इस घटना से दुखी होकर असयोग जो उनका अंदोलन चल रहा था उसे अस्तगीत कर दिया सोची कितने प्रस्ट हम आपके सामने बना किला रहे हैं ताकि आप इस फर्तिम अपना स्थान जुरिफिक्स करें वीडियो को जितने लोगों ने लाइक और श्वर किया यकीन मानिए उन लोगों ने जितने बेश्ट कर रहा हैं परिच्छा में ऐसे ही प्रस्टाने वाले हैं आप साथ दीजिए हम आपको परेडाम देंगे बस साथ दीजिए कुछ मत करिए मेरी मेहनत को लोगों तक पूचाईए अगर आप इससे संतुष्ट हो भागति राष्टी क मांगे गए थी गांधी इर्वेल समझोता मोस्ट इंपोर्टेंट पांच मार्च 1931 रटे लिजी यह 1929 में था भरत्य राष्टी कांग्रेस का खराची अधिवेशन कब हुआ यह 29 मार्च 1931 राजगुरु को फासी 23 मार्च राजगुरु शुक्देव भागत सी 23 मार्च 1931 अब इसको क्रम से सजाना आपके है हाँ बर्दॉली के महिलाओं ने सरदार की उपाधी दी थी बलाभे पटेल को इसका उत्तर क्या होगा अब अपनी सजा लिजेगा आपका काम है मेरा काम जो था मैंने रिपका दिया अब बाकी आपकी जिम्मेदारी है आप कितना हद तक इस क्लास को सपोर्ट करते हैं साड़े नौ बजी मुबाइल में लारम लगाके रखते हैं अगला है निम्रिखित में से खौन चंपार्ण सत्याग्रह के शंबंद में शही नहीं है जबाब जरूर दीजेगा आप सब्सक्राइब के प्रतिच्छा करेंगे क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तक छोड चाहेंगे नहीं चाहे कुछ भी हो जाए अगा चलिए उन्तिस की बात करते हैं यहां पर यह किसां से जुड़ा था सभी पाद यह तिन कठीया प्रता की विरुष संचाइद के आगे मोस्ट इंपर्टेंट डाटर राजेंद्र परसाच जेबी किल्प्रानिस में मुंसी का सभी है यह पर्थम आंदोलन था जिसमेंट के गांधी संपूल भात के अस्तरारं की जी नहीं यह पर्थम आंदोलन जरूर था चंपर्ण सथ्यागर उन्हें सो सत्रह में गांदी जी के आने के बाद पहला आंदोलन था किसानों से जुड़ा था तिन कठीया प्रता के विर अगर ऐसी क्लास यूटूबर कहीं मिल जाए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा छोड़ दीजेगा अगर से ब्याक्ठ्या में ऐसे प्रश्णी की सिरीजिकर कोई लेकर चलाए तब भी तो यहां पर इसका उत्तर क्या होगा आशा ही होगा अंदोलन अगला है किसने म आगे दारी के भर्ट सुना के थी जवाब दीजेए ठीक है चलिए चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए अप्रश नमबर 30 का जवाब महम्मद अली जिन्ना मात्मा गांदी के धार्मिंग ने ताओं दोरा प्रारण खिलाफ़ा दांदोलन में बागेदारी की बत्तना की उन्होंने गांदी जी को राजनीति धर्म को नल लाने की सला दी थी राजनीति में धर्म नल लाने की सला दी थी अगला कुर्ण प्रिकारी काल लोकmental प्रिपत्र कौंग में से कौन अनेप कार्णों से कांघरेस की अलोचना करती है जवाब जीचेगा प्रस्टंबर 31 बंगवासी काल केसरी और अप्रीश का सही जवाब है करांदिकारी काल में बंगवासी लाल केसरी इंदलों में समर्थन करते थी इन पत्रिकाओं ने कांग्रेस के उदारवादी नीतियों के अलो चुना की थी कौन सो सही नहीं है तीन एक नहीं है प्रस्टंबर 32 देखे राजाराम मुहनराय ने ब्रह्म समाज के अस्थापना की कब अठारेसो अठाइस एक प्रस्ट नहीं और एक प्रस्ट नहीं दो प्रस्ट तयाद स्वामी द्यानन सर्श्वत्ती ने आर समाज के स्थापना की कब 1875 दोप्रस्ट स्वामिश देखा ने रामकिष्ट मिशन के स्थापना की कोब बताइए 897 महादयों गोबेद रहनाडे हाँ इन्हों ने ठिबकल सुचादी का स्थापना नहीं कि थी ठिक ठिबकल सुचादी का स्थापना किसने किया था मैडम ब्लाट वस्की किसने क्या था मैडम ब्लाट वस्की और करनल अलफाट अलफाट कब कब किये थे 1932 ठिक इसलिए प्रस्टने का उत्तर ये गलत डी होगा जो गलत है वही सही होगा ये परिक्षा वाले प्रस्टने जो बार-बार कुछे जाते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ा एक लिए प्रस्टन की तरफ जित्ते लोग इना लाइक किया ना भागवान उनकी बुद्धी बियुक बनाय रहे ऐसे लोग बच्चक भविस को क्या समारेंगे पारेंगे जित्ते लोग में लाइक को शेर किया है और मैना से पढ़ रहे हैं वह अपने माबाप का सपना जरूब पुरा करेंगे और लाइक करने वाले इसे जिन्दक बार करते रहा जाए बुरे लोग बैसिक से इच्छा में पहुच जाएंगे उसको भरबाद कर देंग अच्छे लोग अच्छे देखा जाएं हरजन सेवक संग के संस्थापक कौन है मोस्ट इंपॉर्टेंट हरजन सेवक संग के संस्थापक कौन है पर्था मध्याश कौन थे सोचिए इस प्रश्ण का उत्तर अभी तक किसी ने सही नहीं दिया अगर परिच्छा में जबाब देते तो वाट लग जाती देखिए आप लोग अच्छे लोग यार आप लोग अच्छे जगा जाएंगे देखिए इस प्रश्ण का उत्तर साभी निकलती है महत्मा गांधी कलत है यहां पर संस्थापक अध्यच पूजा ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा महत्मा गांधी ने पूना पैक्ट के बाद किसके बाद गांधी जी ने पूना पैक्ट पूना पैक्ट कब 1932 पूना पैक्ट 1932 के बाद असित्ता को समाप्त करने के लिए अकिल भारती असित्ता जिर्योधी लिक्क स्थापनों कि इसके बादा अस्थापना कर दें इसके पर्थम अध्याёт घंस्याम दास बिर्ला थे कौन थे घंस्याम दास बिर्ला ठीक है देरी बात को ध्यान समझेगा महत्मा गांदी ने पूरा पैक्ट उने इसे 32 के बार असिप्टा को समाप्त करने के लिए अकिल भारती असिप्टा विरोधी लीग कि अस्थापना की इसके बाद इसका नाम हरजन सेवक संग रख दिया तो हरजन सेवक संग का पुरा नाम क्या था पता किशी को इसका पुरा नाम क्या था इसका नाम था अखिल भारती सोचिए ऐसे गलती अगर आप करेंगे परिच्छा में अखिल भारती और कहेंगे किस और हमारा सेलेक्शन नहीं हो रहा है अस प्रिश्टा जी है अस प्रिश्टा विरोधी लिख फिर रैटिंग गड़ बढ़ है विरोधी लिख इसका नाम बदल कर हरजन सिवक संथिया गया ठीक कौन था ये कंफ्यूजन वाला पश्टन था और ये परिश्टा में अगर आप जाते कितनी गलतियां करते हैं सोचिए लेकिन यहाँ से पढ़ने के बाद आप गलती नहीं करेंगे इसका उत्ता ए होगा एकढ़ी रिभा इसका पुराना नाम अकिल बारत यस पिष्ट भिरोधी लिख था इसका नामाघे चल्क बदल कर हरजन सिवक संथ कर दिया गया इसकी पहले संस्ताफक अद्याच घंस्यामदास भिर्ला चुने गए अगला एजोला पहुदा जय अरुवरग की रूप में प्रियोग क्या जाता है क्योंकि इसका क्या होता है 34 एजोला एक नील हरिस सेवाल एजोला क्या है एक जली फर्न है क्या है जली फर्न है इसकी जड़ों में इनाबीन रहता है नेट्रोजन इस्तिकरन करता है धानी खेती में एलोजला का प्रूरग के रूप में कहा जाता है एलोजाए सहचारी नील हरित सेवाल होता है अगला निपेतनीज खासियाना घट पढ़नी नामक दुरलग हो अपाती पौधा कहां पाया जाता है जी हां आप लोगों एक दम सही बताया जबाब जरूर दीजेगा क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं ऑनलेन क्लास या नोट समद मेंगर कोई जानकारी चाहिए इस नमबर पर ले सकते हैं जानकारी जहां पर आपकी क्रैस कोर्स उपलब्द है मेरी क्लास आजगेस्ट को रूप में निसुल जेसित में राशित में होती है जुनपुर जनपत की सिराजेहन से मेगालाई मेगालिस का सही जवाब है पस नमबर 35 मेगालाई की गारोखासी जनतिया पाड़ी में निपतनिस खसियाना जिसे घटपाणी एक ब्रिच पाया ज मुष्स पादे तर 낮 अफ्हीमपूष्ट पादे की किस भाग से प्राप्त होते हैं छब्रेव १हित्यजी और प great of a हिए अज़पके फ़ल इस एक पिल्म प्रौप्त किया जाता है जिए क्या पुक्रफ्ळा होताए है कि कित में एन दल से अफीम प्राप्त किया जाता है कि पत्तियों पौदों के लिए भुजर मनाती है रंद्रे सायत्तम सोचन करती है निम्लिखित मसालों में कौन सी यह पुस्पकलिका होती है बताइए कहां पर पुस्पकलिका होती है पुस्पकलिका गहां होती है बताइए 37 लॉंग में मसालों में लॉंग काली में छल्डी लॉंग कुस्पकलिका होती है हल्डी वह में गत्रपांत्रण होता है चलिए और अगले चलते हैं और अगले प्श्पकलिका तरफ पाड़ा भार्मोश नहीं है नकात्व पश्ण है तील है और एक नहीं है और आपको यही बताना है कौन सा नहीं है बताई जली से कॉमेंट करके जबाब जरूर दीजेगा क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तक छोड़ेंगे नहीं अब की बार एक सिट हमार चली 38 में आप बख देखते हैं क्या होगा सैटोकालीन इठलीने जिब्रालीन इसुलीन नहीं है इसलीए ऐसीbu क्या होगा शयो अनंतिसमें इसुलीन दोब हार्मोंस नहीं है यह यह्क है है रग्त सरक्रा कि मात्रा को नहींतिट करता है нравится ठीक है amar हुआ पर चली कि काऊं से खरी की फॉसल नहीं है तीन हम रेक नहीं है यह लाव स्सक्राइय고 trading में कि यह लएनवाले प्रश्ण सोब्रेश्ण है न ये प्रेंडिंग में सांधे बतेगी क्या होगा अरहर है मक्का है धान चना नहीं है यह रभी की फुशल है ठीक रभी गेऊंग चना सरसो मठा राते हैं खरी में धान मक्का रहर आते हैं कि शमाना का सबसे ज़्यादा बेस्तार क्या है चालिश नंबर है ठीक है जब आप दीजल दी जब आप सभी के आने चाहिए चाहे गलत है सही अभी की बार एक सिट हमार शमाना अफ्रिका में शमाना अफ्रीका में अगर हम उत्री अमेरिका की बात करें तो प्रेरी है अगर हम देखें अगर हम एश्या की बात करें तो इसी हम क्या है जब की अगर हम दच्छन अमेरिका से अर्जेंटीना में देखें तो पंपास क्याते हैं इसका उत्तर क्यों होगा ए अगला कौन सा देश गैसोहाल का सबसे बड़ा उत्पादक और भुगता है यह आपका ब्राजी क्या होगा ब्राजी लोगा अजे से एक सस्थां बैकल्पी कि दाने इंभ लिभ करें त्यार किसे गणि मिटरसे करने कहा अग्यरस उत्ति त्यार किया जाती है लिगत्रश्य संवंधा ऐसे पेट्रोल मिलाकर घईसोहाल किससे पादूसर नहीं होता पेट्रॉल की चार पर्सें तक बच्चत हो जाती है हरी क्रांथी का संबन कि श्रेयर खाद्यान कि स्रेत करांथी कि दूद कि पीत क्रांथी नीली क्रांथी बस असान सा प्रश्ण यह आपको पता होना चाहिए आगे बढ़ आगले प्रश्ण की तरव यह क्लास की जो पीडियाफ आपको टेलिग्राम पर मिलेगी सबी लोग टेलिग्राम पर दुर्गेश सर्च करके इलर्नी विद्रगेश पर जूड़ जाएंगे इसकी क्लास की जो इंपॉर्टेंट पीडियाफ होगी और फेस्बूक पेज इलर्नी विद्रगेश दोनों पर उपलब दिगरा दिया जाएगा ये क्लास प्रत्य राज साड़े नौ बजे इलर्नी विद्रगेश पर लाइब चलती है करेंड की और विवित की पीड़ देली आपको मिलती है उसकी क्लास सुबस साड़े च्छ बजे इलर्नी विद्रगेश पर लाइब रहती है बागी क्लास पूरे दिल चलती है जिसमें भासातिच्व, गणित, विज्ञान, सातिसाथ, SST, सभी क्लासेज इलेनी बुद्रिगेश पर उपलबने क्रैस कोर्स के रूपने, चाहे तो जूड़ सकते हैं किस फसल के अंतरगत सरवादिक शत्फाल है, 43 धान, भारत की फसल सरवादिक किसी चेत्र में, चाहल बात की प्रमुख खादे फसल है, जबकि गेहूं, दूसरा, यह पहला है, और यह दूसरा है, ठीक, अमन धान उगाया जाता है, अमन धान उगाया जाता है, में, नंबर इसंबर में, जाड़े, हैं, निन्वकित में कौण सा एक भारत की संचीत नदी भारत नहीं है, तीन है और एक नहीं है, जब आप hello दीजेगा कि तीन है और एक नहीं है कि बात के मुखिन आदिश का वितन मिलता है नेंत्र मालग परिच्छे का मिलता है नहीं मिलता है क्योंकि लोग सभा का सदस्य राज सभा के सदस्य होता है इस प्रश्ण का उत्तर्शी जो गलत है वही सही होगा इसे याद रखे यह सारे जो नीक प्रश्ण है जो बार बार आपकी परिच्छा पूछे जाते हैं और हम उनी सीरी जो को लेका राते हैं ताकि आपके परिच्छा में हुबहों यहां से प्रश्ण फिसें बात के राश्च्पति चूने जाते है बहुत important प्रस्ट ने दिखिए रासभाध में नहीं कि राजसभा लोगसभा राज्यों की बिदान सभाओं के द्वारा इस प्रिशने का उत्तर क्या होगा ड्री जो भात का राष्ट पती होता है और सपत किसके सामने करार करता है चिप्जेश्टी काप इंडिया अपना त्याग पत्र किसको देता है तो आप कहेंगे सर मुखिन चाहे लोगसभा चाहे लोगसभास के उध्यान सभाओं साय्याजिकित गप्रश सब्समीरा है ठीक अगला in 47-चान राज सभाज संमंन्दित कंसक्स रहे हैं राज सभाज अनुशेत किसकी अंतरगात आती है यह कोन सभाज सभाए साइथा भात के महानेदि राज सभाज उलने का दिकार नहीं है जी वो किसी भी सदन में बोल सकतार है डूसरा राजलभल यह तासिघ्र अपनी सदस्ट को अपना सव्वदी चुंती जी नहीं यह उपराश्ट्पति जो था वह इसका सदनका सदस्टी होता है इसके सदन राज्जों के प्राधेशी निवाज इस तो पत्य निवाचन द्वारा आते हैं मैं राजलभल का बिगटे तीस वर अधिक्तम अलिम्टेड ठीक है मूल अधिकार संबंधित समिद्हान में अनुश्यद कौन से पताचरुप से बालकों के सोसर्थ से संबंधित है अरतालीश सब्सक्राइब करिएगा जितने लोग अनुश्यद क्लास है नोट्स के समद्ध में आपको कोई जान करें चीए इस नंबर पर वाट्सेप करके जैनकारी ले सकते हैं यह क्लास जोनपुर जैनपत के सिराजे हिंस है मेरे द्वारा निशुल्क है और बागी देंके ले सकते देखे सत्र क्या है असिप्रिस्ता का अंट है ऑन्नाइस प्रेड़ा माप स्पीच है चौबिस और पचीश तो चौबिस इसका सही जवाब होगा पचीश क्या है अंता करण के धर्म के अभाध रुप से मानने आचरन करने प्रसार करने की सुझता है किसमें पचीश में ठीक है समझ माया इसका उत्तर क्या होगा सी रट लीजिए मूल अदिकार भाग तीन में अनुश्य अद्वारा से पहते इस तक चली अगला सवाल आपके है पचास पश्टों के सीरी जाज़ा पेकातम हो जाएगी कौन सा भाधती राज तन्द नहीं है तीन और एक नहीं है सबी लोग फटापट कमेंट करें बताइए क्लास से समंदित कोई भी जानगारी इलर्नी बे दुर्गेश के ओफिस के नंबर भी लिजे भी या हम तो गेस्ट के रूप में निसूलक आपको पढ़ाते हैं फश्ट पेपर मेरी होगी और भी क्लासे जमारी होगी जो आपको टेलीगराम पर मिलेगी टेलीगराम पर इंदी संस्क्रीट एसस्टी गड़ित विज्ञान इन सभी क्लासे आपको मिलती है इनका टाइम टेलीगराम पर है कि इस प्रिस्ट नंबर उन्चास का जवाब होगा एक समिधान सरकार है देश में लोगतांत्रिक सरकार है बिद्धिक असासन सत्ताधारी सरकार जी नहीं यहां पर सप्ताधारी नहीं संसदी पढ़ाली कौन से संसदी पढ़ाली है रिफ्रकारी अगला है अधिनियं क्यों मोस्त इंपॉर्टेंट बताइए पर्मा भारस से अलग हुआ है भारस सासर अधिनी मौनी इसो पैदिस गोर्मेंट आफ इंडिया अक्ट 1935 समिधान में जो तीन सो पंचान बनुछेद है इसका 75% ज्यादा हिस्षा उबहू या थोड़ी परिवर्तन के साथ यहां से लिए इसलिए इस परशन का जब प्रांद को गवर्नर अधिना खा गया केंद्रिया संग सरकार के लिए एक संगी नियाले भारत में अस्थापना की गई और बर्मात था अधन को भारत के सासंद से अलग कर दिया गया चलिए आज के साथ यह क्लास पूरी खतम होती है बहुत बहुत धन्यवाद कितनी लोग लोगे कोमेंट सक्षाम में कुमेंट करियेगा यह क्लास फेसबूक और यूटूब की लाइनल कि यहाई कॉमेंट करिएनल बएक TIM रहाए कि वोड़त त्यंकी लिए टॉन गाई ड़ी बाहीं अब सब् u क्योंकि एक कि जी हां कि चलते हैं को सवाल आपका है तो पुछते हैं वरना बिदा होते हम आपके साथ कोई सवाल नहीं है छली थैंक्यूर toutes यह सारी परिच्छा वाल जैसे परिच्छा माते हैं ऐसे हैं सवाल आपके लिए हम लेकर आते हैं ठीक हाँ एक दो दिन बात 11 बजे क्लास इस्पेसर लगने वाली है जैसे स्टाटिक जीएस उत्रपदेश कॉरेंड की और विवित की स्रीज रात 11 बजे जल्दी सुरू होने वाली आप सभी के लिए